दोस्तो आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है दोस्तो लड़कों के मन में अक्सर एक प्रस्न उठता रहता है कि आखिर लड़किया कैसे लड़के को अपना बॉइफ्रेंड जल्दी बना लेती है या कैसे लड़के के साथ जल्दी सारी रिस्ता बना लेती है क्योंकि कई बार तो लड़किया ऐसे लड़के को अपना बॉइफ्रेंड बना लेती है जिस लड़के की न तो परसनेलेटी अच्छी होती है और नही रंगरूप और सकल सूरत अच्छी होती है ऐसी स्थिती में लोग सोच में पढ़ जाते हैं कि आखिर इतनी सुन्दर लड़की का लंगूर पर दिल कैसे आ गया है इसके अलावा काफी लड़कीयों के बॉइफ्रेंड तो ऐसे होते हैं जिनके पास न तो पैसा होता है और ना ही रंग रूप और सकल सूरत अच्छी होती है फिर भी उन्हें अपना बॉइफ्रेंड बना लेती हैं वहीं कुछ लड़के सुभा और रंग रूप और सकल सूरत में बहुत अच्छे होते हैं यहां तक कि हर एक काम में परफेक्ट होते हैं फिर भी उनके पास कोई गर्ल फ्रेंड नहीं होती जबकि वे गर्ल फ्रेंड बनाने का प्रियास भी करते हैं अब इन इस थितियों को देखकर कोई भी लड़का सोचने पर मजबूर हो ही जाएगा कि आखिर लड़कियां चाहती भी हैं तो क्या चाहती हैं चलो बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें नमबर बन दोस्तो आज कल की ज़्यादा तर लड़कियां जिन खूबियों वाले लड़के को अ कुछ बिगडेल टाइप के होते हैं लिकने जब लाइफ पार्टनर के चुनाव की बात आती है तो ज़्यादा तर लड़किया ऐसे लड़के को पसंद करती है जो सीधे सरल सब और सुसील होते हैं सेकर नमबर दोस्तों अगर एक रिसर्च की बात करें तो एक अतर परसेंट लड़किया और इस्तिया अच्छी हाइट बाले दयालू सब और सुसील लड़के को अपना पार्टनर बनाने की इच्छा रखती हैं क्योंकि अच्छी हाइट के लड़कों के साथ लड़किया खुद को अधिक सुरचित महसूस करती हैं वहीं दयालू सब और सुसील कोई लड़का अच्छे नेचर का होने के साथ फ्रेंडली है तो लड़कियां ऐसे लड़के को जलद अपना पार्ट्नर बना लेती है थारड़ नमबर अच्छे लड़कों को अच्छे लड़कों को अच्छे लड़के कभी भी पसंद नहीं आते हैं। बोलने में ही सालों का समय लगा देंगे जबकि बैसे टाइप के लड़के चार दिनों के प्यार में ही वह सब करने पर मजबूर करने लगते हैं या वह सब करने को कहने लगते हैं जो इस तरह की लड़कियां खुद चाहती हैं। पार्टनर तो बना लेती है, ताकि उस पर सासन कर सकें, उसे अपने इसारों पर नचा सकें, अपनी मनमानी कर सकें, यहां तक कि उसे दोखे में रखकर किसी और के साथ मौज मस्ती कर सकें. फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार.